बिल्कुल नहीं करनी। और आखिरी और सबसे जो अहम पॉइंट है जिसकी वजह से अक्सर मैंने देखा कि लोगों की कैट्स मर जाती हैं, वो क्या करते हैं जब अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है साद और उम्मीद है आप सब लोग बहुत ज़्यादा ठीक ठाक होंगे। आज की वीडियो टॉपिक जो है वो cat heat से रिलेटेड है। cat heat से रिलेटेड, cat heat के अंदर जब आती है तो आप लोग ऐसी कुछ गलतियां करते हैं जिसकी वजह से cat को बहुत ज़्यादा नुकसानात होते हैं। और इससे भी अलावा बहुत सारी ऐसी इन्फॉर्मेशन जो cat heat के बारे में आपको पता होनी चाहिए कि जिसके अंदर आप लोगों को कुछ हरकतें नहीं करनी चाहिए, जो कि बहुत सारे लोग करते हैं और बाद में क्लिनिक पे आके कहते हैं कि हमसे ये गलती हुई है। और उसके अलावा एक पब्लिक सर्विस मैसेज है कि ये देखें मैंने cat के नीचे शीट बिछाई हुई है, उसकी वजह यह है कि स्ट्रेचर ठंडा होता है। किसी भी क्लिनिक पे जाएंगे, किसी भी जगह पे आप जाते हैं तो अपने साथ कपड़ा वगैरह लाजमी लेके जाएं, उसके नीचे बिछाएं। उसका फ़ायदा ये होता है, एक तो ठंड से बचती, दूसरा किसी किस्म के जो जर्म्स होते हैं उससे भी आपकी cat बची रहती है। वीडियो एंड तक लाजमी देखिएगा। जो वीडियो के सबसे एंड पे जो पॉइंट है ना वो सबसे ज़्यादा ज़रूरी है और वो आप लोगों की cat की जान से रिलेटेड ही है। ऊपर नीचे हुआ तो आप लोगों की cat की जान भी जा सकती है। तो वीडियो के एंड तक लाजमी देखिएगा। तो जो बिगनर्स होते हैं जिन्होंने फर्स्ट टाइम cat रखी होती है और उनकी cat heat पे आती है, सबसे पहले तो उनको पता नहीं लगता कि cat heat पे आई है क्या हो रहा है। वो समझते हैं कि पेट में दर्द हो रही है, ऐसा कुछ हो रहा है। लेकिन जब उनको पता लगता है cat heat पे है तो वो उनका अक्सर लोगों को मैंने ये देखा, वो कहते हैं कि यार अगर हम इसे नहला दें तो क्या इसकी हीट ख़त्म हो जाएगी। तो ये हीट का मतलब ये नहीं होता कि उसको गर्मी चढ़ गई है या ऐसा कुछ हो रहा है कि उसको गर्मी लग रही है इस वजह से ऐसी हरकतें कर रही है। ये हार्मोनल हार्मोनल चेंजिंग्स होती हैं जो कि cat के अंदर होती हैं, जिसकी वजह से वो ऐसे रिएक्ट करती हैं। कुछ लोग ये गलती करते हैं बहुत बड़ी कि हीट के अंदर जो है अपनी cat को नहला देते हैं और नहलाने की वजह से आपकी cat की तबीयत जो है वो और ज़्यादा ख़राब हो जाती है, बजाय इसके कि वो ठीक हो वो और ज़्यादा मसला पैदा होता है। तो कभी भी अपनी cat को हीट साइकिल के अंदर ना नहलाएँ, जितनी मर्ज़ी ज़रूरत हो आप बिल्कुल अपनी cat को ना नहलाएँ। और सेकंड पॉइंट ये है कि अक्सर जब cat heat पे आती हैं तो वो खाना बहुत कम कर देती हैं। ज़्यादातर cat जो हैं वो अक्सर खाना छोड़ देती हैं और अक्सर खाना जो है बहुत कम करते हैं। लोग समझते हैं कि शायद फूड के अंदर कोई मसला आ रहा है, इसको फूड नहीं पसंद आ रहा, और लोग उसका फूड चेंज कर देते हैं, जिसकी वजह से और ज़्यादा मसला पैदा हो सकता है। तो आप लोगों ने कोशिश करनी है कि अगर आप लोगों की cat heat पे है तो उसको वही डाइट रखें जो कि वो पहले से खा रही है, उसको बिल्कुल भी ज़्यादा स्ट्रेस ना दें, नई फीड ना खिलाएँ। इसी वजह से उसको जो है वो लूज़ मोशन लग सकते हैं और लूज़ मोशन की जो सेविरिटी है वो ज़्यादा बढ़ सकती है। तो इसलिए कोशिश करें कि ये हरकत भी ना करें।
जब आप लोगों की cat heat पे आती है तो पहले तो आप लोगों ने देखना होता है, मैं कई दफ़ा बता चुका हूँ कि एज देखें उसकी और उसकी सेहत देखें। अब जैसे कि मिसाल के तौर पर ये एक मेरे पास cat है, इसकी अभी भी मुझे लगता है कि सेहत इतनी अच्छी नहीं है कि ये बच्चे पैदा करने के लिए बहुत ज़्यादा अच्छी रह सके। ये अभी सिर्फ सेवन टू एट मंथ्स की है। अगर आपकी कैट्स एक साल के आसपास है और उसकी सेहत भी अच्छी है तो आप तब उसको मेट करवाएं। और मेटिंग करवाने के लिए बहुत बड़े बहुत ज़्यादा लोग एक गलती करते हैं कि वो टुलिंगटन मार्केट और ऐसी मार्केट्स में जाते हैं जहाँ पे बिल्ले मौजूद होते हैं स्टड सर्विस के लिए, और वहाँ पे जाके जो है अपनी बिल्लियों को मेटिंग के लिए दे आते हैं। उसके बाद उनकी बिल्लियों का खाना ख़राब हो जाता है, कईयों को वायरस लग जाता है, किसी को कोई बीमारी लग जाती है और फ़ायदा कोई नहीं होता। तो कोशिश करें अगर आप लोगों ने बाहर से मेटिंग सर्विस लेनी है तो किसी घर में जाएं, किसी ऑथेंटिक बंदे के पास जाएं जिसका आपको पता हो कि यार इसने हमारी cat की केयर भी करनी है, सब कुछ करना है। तो कभी भी गलती ना करें टुलिंगटन मार्केट या फिर इधर उधर जाने की, ताकि आपकी cat की, मैंने कई ऐसे लोग देखे हैं टुलिंगटन मार्केट गए, कहीं भी बिल्ली गायब हो गई, वो बिल्ली बेच देते हैं बाकायदा, और आप लोगों को कहते हैं कि बिल्ली चोरी हो गई, बिल्ली इधर उधर हो गई, और बिल्ली अक्सर जो है वहाँ से वायरस लेके आती है। तो कभी भी ये गलती ना करें।
अगर अभी तक आप लोगों ने हमारा ऑनलाइन स्टोर विज़िट नहीं किया तो लाजमी कर लें। यहाँ पे कैट्स एंड डॉग्स रिलेटेड बहुत सारी प्रोडक्ट्स आपको मिल जाएंगी, जिनमें shampoos, fish oil, multivitamin और ऐसी बहुत सारी प्रोडक्ट्स जो आपके कैट्स एंड डॉग्स के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है। तो लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप चेकआउट कर सकते हैं।
तो जब भी आप लोगों की cat heat पे आती है तो आप लोगों ने कोशिश करनी है कि उसको अननेसेसरी स्ट्रेस जो है वो कम से कम दे। अननेसेसरी से मुराद ये है कि आप लोग उसके नेल्स ना कट करें ज़्यादा, उसको जैसे कि मैंने पहले बताया कि नहलाना नहीं है। दूसरा वैक्सीनेशन भी जो है वो थोड़ी अवॉइड करें। अगर आप पाँच छः दिन लेट वैक्सीनेशन करवा लेंगे तो वो ज़्यादा बेहतर है। हाँ, अगर आप लोगों का सेकंड शॉट है और तब लगवाना है तो अब आप डॉक्टर से लाजमी कंसल्ट करें कि लगवाना चाहिए या नहीं लगवाना चाहिए। लेकिन अगर आप लोगों का फर्स्ट शॉट है वैक्सीनेशन का तो पाँच से छः दिन वेट कर लें, cat को जाने दें उससे। डिवर्मिंग है, अगर बहुत ज़्यादा ज़रूरत नहीं है उसकी, उसके वॉर्म्स नहीं आ रहे तो पाँच छः दिन बाद डिवर्मिंग ड्यू हो सकती है, उसका कोई इशू नहीं। तो अननेसेसरी जो स्ट्रेस है वो आपने अपनी cat को बिल्कुल भी हीट के अंदर नहीं देना। और कुछ लोग एक ये भी मैंने देखा है, काफ़ी लोग ये भी हरकत करते हैं कि हीट पे जब cat आती है ना, अपनी cat को बाहर छोड़ देते हैं कि बाहर से घूम आएगी, रिलैक्स हो जाएगी। काफ़ी लोग ये हरकतें करते हैं, तो उनको यही मशवरा है कि ऐसी गलती कभी भी ना करें। बाहर से एक तो मेट करके आ जाती है, बाद में आप स्ट्रे किटन जो है वो लेके फिर रहे होते हैं कि यार हम क्या करें, इनको बाहर फेंक देते हैं, कभी कुछ कर देते हैं। तो बाहर का मुंह तो बिल्कुल भी आप लोगों ने अपने इंडोर cat को नहीं दिखाना कि आप बाहर की तरफ वो जाए, और हीट के हीट के अंदर ख़ास तौर पर cat जो है बाहर की तरफ भागने की कोशिश करती है, ये हरकत बिल्कुल नहीं करनी। और आखिरी और सबसे जो अहम पॉइंट है जिसकी वजह से अक्सर मैंने देखा कि लोगों की कैट्स मर जाती हैं, वो क्या करते हैं, जब cat heat पे आती है, पहले उनको पता होता है कि स्पे सर्जरी करवानी है, ज़रूरी है अगर आप लोग करवाना चाहते हैं, तो वो क्या करते हैं, जब cat heat पे आती है तब डॉक्टर के पास जाते हैं और डॉक्टर को कहते हैं इसकी स्पे सर्जरी करते हैं, और वो डॉक्टर को ये भी नहीं बताते कि वो cat heat पे है। और उसकी वजह से होता अक्सर ये है कि जब cat heat पे होती है तो उसकी ब्लड वेसल, ब्लड की सर्कुलेशन जो है वो बहुत ज़्यादा हो रही होती है।
सर्जरी के दौरान अक्सर ब्लड लॉस बहुत ज़्यादा हो जाता है और अक्सर तो इंस्टेंट डेथ हो जाती है और अक्सर बाद में भी डेथ हो जाती है। तो ख़ास तौर पर ख्याल रखें कि अगर आपकी cat heat के अंदर है तो कभी भी उसकी स्पेस सर्जरी ना करवाएं। हीट से चले जाए, उसके दो तीन चार पाँच दिन के बाद आप लोग जाके डॉक्टर से मशवरा करें और फिर जाके उसकी सर्जरी करवाएं। ये लाजमी ख्याल रखें, क्योंकि मैं हमने काफ़ी ऐसे केसेस देखे हैं जो इधर उधर सुनने को आते हैं क्लिनिक से कि cat की डेथ होगी, उसमें डॉक्टर का कसूर नहीं होता, उसमें कसूर जो है वो क्लाइंट का ही होता है, वो डॉक्टर को प्रॉपर बताता नहीं है उसके बारे में और उसकी वजह से अक्सर कैट्स की जो है वो डेथ हो जाती है। तो उम्मीद है कि आप लोगों को मेरी सारी बातों की समझ आ चुकी होगी। अगर समझ आई है तो इसके लिए लाजमी लाइक करें, क्योंकि ये बड़ी सब्र से बैठी रही है ना, बड़े सब्र से ये माशाल्लाह से हमारे साथ पूरी वीडियो में बैठी रही है और इसने इंजॉय भी किया है, हमने भी इंजॉय किया है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इंशाअल्लाह ताला। अल्लाह हाफिज़।